नमस्कार, आप देख रहे हैं SPN9news और मैं हूं आपके साथ मनीष कुमार सैनी। नेता प्रतिपक्ष और bihar के पूर्व उप मुख्यमंत्री tejashwi yadav मंगलवार की सुबह मुख्यमंत्री nitish kumar पर भड़क गए। दो घटनाओं का जिक्र किया और कहा कि मुख्यमंत्री को कुछ लेना देना नहीं है। tejashwi yadav ने रोहतास में एक लड़की के अपहरण के बाद उसकी हत्या एवं औरंगाबाद के नबीनगर में हुई एक घटना को लेकर नीतीश सरकार पर जोरदार हमला बोला है। tejashwi yadav ने एक्स पर लिखा, दिल दहलाने वाली निर्मम घटना में रोहतास के डेहरी में मीठापुर गांव की बेटी नीतू कुशवाहा का अपहरण कर हत्या कर दी गई है। कुछ दिन पहले ही नबीनगर में भी दूसरी बेटी श्रेया की हत्या की गई थी। bihar में अपराधी बेखौफ हैं, महिलाओं और बेटियों पर सत्ता संरक्षित है, अत्याचार की कोई सीमा नहीं बची है, सरकार की तरफ से कोई संवेदना व्यक्त नहीं करता। bihar में विधि व्यवस्था ध्वस्त हो चुकी है, मुख्यमंत्री को कुछ लेना देना नहीं है। इससे पहले tejashwi yadav ने सोमवार को भी सरकार पर हमला बोला था। एक्स पर लिखा, सरकारी अपराधियों ने शेखपुरा में बैंक लूटने के बाद अब घर में घुस-घुस कर महिलाओं की हत्या की। अपराधियों की बहार है। bihar में छह दलों की एनडीए सरकार है। tejashwi yadav bihar के अलग-अलग जिले में कहीं पुल गिरने और कहीं पुल धंसने के बाद भी नीतीश सरकार पर सवाल उठाते रहे हैं। अब उन्होंने औरंगाबाद और रोहतास की घटना को लेकर सरकार पर हमला बोल दिया है। साथ ही आपको बता दें कि औरंगाबाद जिले में चर्चित श्रेया हत्याकांड का पुलिस ने खुलासा कर दिया है। इस मामले में दो सगे भाइयों को पुलिस ने गिरफ्तार किया है। पुलिस की कहना है कि दुष्कर्म के बाद श्रेया की हत्या की गई थी। एक गेस्ट हाउस में घटना को अंजाम दिया गया था। आरोपी गेस्ट हाउस संचालक हैं। दुष्कर्म के बाद गला दबाकर युवती की हत्या की गई थी। ग्यारह जून को श्रेया घर से निकली थी। तेरह जून को उसकी लाश मिली थी। जिस तरीके से bihar के विधानसभा चुनाव नजदीक हैं और तमाम राजनीतिक पार्टियां सक्रिय होती हुई नजर आ रही हैं और tejashwi yadav bihar की राजनीति में अहम भूमिका निभाते हुए नजर आ रहे हैं, आने वाले समय में जेडीयू और rjd के बीच कड़ा मुकाबला देखने को मिल सकता है। देश और दुनिया से जुड़ी तमाम जानकारी के लिए आप देखते रहिए SPN9news।